जनसंख्या संगठन। जनसंख्या संगठन लिंग, आयु, साक्षरता स्तर, स्वास्थ्य की स्थिति, व्यवसाय और आय स्तर को जैसे विभिन्न पहलुओं के साथ जनसंख्या की संरचना है। किसी देश के जनसंख्या संगठन को जनसंख्या पिरामिड के रूप में दर्शाया जाता है, जिसे आयु लिंग पिरामिड भी कहते हैं। कुल जनसंख्या को कई समूहों में विभाजित किया जाता है। उदाहरण 50 वर्ष से अधिक आयु वर्ग, 5 से 9 वर्ष आदि। उपर्युक्त प्रत्येक समूह में कुल जनसंख्या के प्रतिशत को पुरुषों और महिलाओं में उपविभाजित किया जाता है। जनसंख्या पिरामिड की आकृति उस विशिष्ट देश में निवास करने वाले लोगों को दर्शाती है। वर्ष तल में दिखाए जाते हैं और विशिष्ट आयु, माना कि 15 वर्ष से नीचे के बच्चों की संख्या तल में दिखाई जाती है। तल का भाग सामान्य रूप से जन्मों के स्तर को प्रतिदर्शित करता है। ऊपर का आकार वृद्ध लोगों, यानी पैंसठ वर्ष से अधिक आयु वाले की संख्या को दर्शाता है और मृतकों की संख्या को दर्शाता है। जनसंख्या पिरामिड युवा आश्रित लोगों, यानी 15 वर्ष से कम आयु के और वृद्ध आश्रित लोगों, यानी पैंसठ वर्ष से अधिक आयु के की संख्या दर्शाता है। कार्यरत लोग मध्य समूह में आते हैं, जो आर्थिक रूप से सक्रिय वर्ग होता है। जापान में निम्न जन्म दरों के कारण पिरामिड आधार पर संकरा हो जाता है। घटी मृत्यु दर के कारण अधिक लोग वृद्ध आयु तक पहुँच जाते हैं।